साथियों, क्या आपको भी मैथ नहीं आती है? बगल वाला स्क्रीनशॉट अगर आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, हमारे यहाँ ऐसे ही कैंडिडेट जुड़े हैं जिनकी उम्र तीस से चालीस साल हो चुकी है या वो अठारह बीस साल के भी हैं, उनको मैथ नहीं आती है। उनकी ये दिल की समस्या है जो आप देख रहे हो स्क्रीन पर। इसके बारे में विस्तृत बात करेंगे। सबसे पहले आप इनको नोट कर लीजिए। अगर आप इस पर नहीं पे कर पा रहे हैं किसी भी यूपीआई से, फोन पे, गूगल पे, व्हाट्सएप पे, किसी भी तरीके से, तो आप इस नंबर पे संपर्क करके अकाउंट नंबर भी ले सकते हैं। अगर आपके पास कोई तरीका नहीं है तो आप साइबर कैफे या किसी बैंक से जा करके या जन सुविधा केंद्र से भी पेमेंट करके इस शिक्षा के क्षेत्र में अपना योगदान दे सकते हैं। बाकी आपकी इच्छा, कितना करना है ये आप खुद डिसाइड करेंगे, आपसे निवेदन है। ये आइडिया भी आप ही लोगों का है जिससे हम कुछ बेहतर कर पाएं। स्क्रीन ध्यान से देखिए, पूरा दिख रहा है। आगे बढ़ें, देखिए ये स्क्रीनशॉट है जिसके लिए हम लगे हुए हैं। ये विचार भी आप ही लोगों का है। Hello students, welcome to PVRstudy. अभी अभी मैं सो के उठा तो देखा कुछ इस तरह से कई मैसेज थे, स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। ये बहुत बड़ी समस्या है और आज के दो साल तीन साल पहले भी मैंने ये देखा था, जिससे मैंने जीरो लेवल मैथ की क्लास का एक मुहिम चलाया था और आज लाखों बच्चों का इससे काफ़ी बेनिफिट हुआ है। सुन करके, देख करके काफ़ी अच्छा लगता है। तो डिजिटल पैनल, सही सुन रहे हैं आप, के लिए चर्चा हो रही थी और कल मैंने क्लास में किया था, तो उसके संबंध में कुछ बातचीत होगी इंपॉर्टेंट। आप बस पाँच मिनट ध्यान से सुनिए। सबसे बड़ी बात तो डिजिटल पैनल ज़रूरी क्यों है? क्योंकि पढ़ाना तो यहाँ भी हो रहा है, वहाँ भी हो रहा है। हाँ, मतलब ऐसी क्या ज़रूरत है कि उसको लाना है, ऐसे भी तो सब कुछ हो रहा है। हाँ देखिए, वक्त के साथ चेंज होना ये बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप वक्त के साथ नहीं बदलते हैं तो वहीं के वहीं पड़े रह जाते हैं। कैसे? आपने देखा होगा पहले मार्केट में नोकिया का फ़ोन भी आता था, सैमसंग भी आता था। नोकिया अपना हार्डवेयर खूब मजबूत करता था, उससे फेंक के बिल्ली कुत्ते भी मारे जाते थे। नोकिया ग्यारह सौ दस देख लो, ग्यारह सौ देख लो, वगैरह वगैरह। आपने देखा है ना? कमेंट करके बताना अगर देखा या यूज किया तो। उसने अपने आप को अपडेट नहीं किया जाता। देखो नोकिया के स्मार्टफोन मार्केट से ना के बराबर हो गए, गायब हो गए। सैमसंग ने अपना हार्डवेयर के साथ साथ सॉफ्टवेयर और सिस्टम भी मैनेज किया, एंड्रॉयड में आया, देखो मार्केट में बना है। वैसे किसी भी क्षेत्र में आप कुछ भी कर रहे हो, अब आप देखो तो न्यूज एंकर भी डिजिटल बोर्ड पे एक्सप्लेन करते हैं। तो जो हमारे श्रोता हैं, जो रियल में पढ़ने वाले, मेहनत करने वाले, उनको तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन हमें सबको देख के चलना है, है ना। तो उनको ये लगता है कि व्हाइट बोर्ड पे मतलब फिर कम सही है। दूसरी सबसे बड़ी समस्या ये है कि अकेले मैं क्या क्या करूँ, अकेले तो सारा सब्जेक्ट ला नहीं सकता हूँ। बच्चों की गुजारिश होती है कि सर सारे सब्जेक्ट चलाइए, डीएलएड में सारे सब्जेक्ट चलाइए, बीएड वालों का चलाइए, सीटेट सुपर टेट सारे सब्जेक्ट। तो जो बड़े बड़े टीचर हैं जिनका कुछ नाम गाम है, वो नहीं चाहते कि वो वाइट बोर्ड पे मार्कर से लिखें और फिर उसको इस कपड़े से भिगो के पोंछें और फिर इस कपड़े से सुखाएं उसको, नहीं चाहते करना। क्यों? क्योंकि अगर हम पंद्रह मिनट क्लास में खड़े हो रहे हैं ना, तो उसमें से पाँच मिनट ये कपड़े सुखाने, पोंछने, ढकेलने में लग जाता है। टाइम वेस्ट हुआ ना रोज हर एक क्लास में। डिजिटल बोर्ड में क्या ऐसे कर दिया हाथ से ऐसे, क्लियर। सबसे बड़ी बात और एक ये होती है कि विजिबिलिटी एकदम बेहतरीन होती है उसमें, इसमें उतना बेहतर नहीं दिखता है। हम्म अभी मैंने कुछ लोगों से राय लिया बोर्ड के बारे में, तो कुछ लोग कहते नहीं, कहने को तो हर कोई हर बहुत कुछ कहेगा, कह रहे हैं कि नहीं कंटेंट तो वही रहेगा, सब कुछ वही रहेगी, शकल तो तुम्हारी वही रहेगी, नहाओगे तो भी नहीं, अब भी नहीं नहाते हो, तो क्या मतलब बोर्ड लगाने से। हमने कहा अच्छा, तो ये बात है। दूसरा बात, हाँ पैनल लेने के लिए मैंने काफ़ी कोशिश किया, दो तीन बार मैं दिल्ली भी गया, इलाहाबाद से, आपको पता है वहाँ जाने आने का खर्चा तीन हज़ार किराया किराया हो जाता है। और बाकी <clears throat> सारी बातें करने से लंबा हो जाएगा वीडियो, तो आइए मेन मेन पॉइंट पे बात करते हैं। मेन पॉइंट ये है मेरे भाई कि मैंने एचडीएफसी बैंक से बात किया था, उन्होंने बहुत सपोर्ट किया, इसके लिए उनको बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे मन में एक लाइन है बहुत पहले से कि बड़ा नौकर बनने से अच्छा है छोटा मालिक बनिए, और इसी पर मैंने शायद बहुत कुछ किया और अभी भी कर रहा हूँ। और दूसरी बात ये कि कामयाबी छोटी हो या बड़ी, अपने दम पे होनी चाहिए। ये सब मैंने रखा अपने पास, ठीक है, आज आपको बता रहा हूँ। तो इसमें लोचा क्या है? इसमें लोचा ये है कि डिजिटल जो पैनल है वो सबसे सस्ता एकदम रद्दी से रद्दी घटिया वाला एक लाख बीस हजार में आता है, एक लाख बीस हजार सबसे रद्दी। और अगर एक गुड क्वालिटी बोलें, एक्सेलेंट नहीं, गुड में अगर बोलें तो तीन लाख अड़तालीस हजार लगभग। अभी मैं आपको स्क्रीनशॉट भी दिखाऊंगा, मैंने जिन कंपनियों से बात किया है। तो भैया इतना सारा पैसा, वो भी अपने दम पे, शायद तो आप लोग कभी देते नहीं हो, और हम कोई नौकरी भी नहीं करते और दूसरी यही करते हैं। हाँ, तो लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कुछ और होने वाला है, सिंपल सा बात यह है, आप निवेदन है सुन लीजिए, पाँच मिनट बस, सात मिनट में ख़त्म कर दूंगा। हाँ, तो बात यह है कि मैं लोन वोन के लिए बात कर रहा हूँ, लेकिन वो लोग कहते हैं कुछ प्रॉपर्टी वगैरह चाहिए, क्या है आपके पास? मेरे तो ना बीबी ना बच्चे, कौन सी प्रॉपर्टी है मेरे पास? और घर वालों के ऊपर मैं ये बोझ डालना नहीं चाहता हूँ, क्योंकि मैं सोचता हूँ कि जो कुछ करूँ रिस्क मैं अपने से लिया हूँ। मैंने मैकबुक लिया एक डेढ़ लाख का, अपने से खुद से लिया, ईएमआई अभी तक जा रही है। मैंने तीन चार सिस्टम लगाए नए नए, वो भी मैं अपने से ही कर रहा हूँ। आधा दर्जन से ज़्यादा लोग हमारे साथ कॉलिंग से लेकर के एडिटिंग थंबनेल का काम कर रहे हैं, उनको भी महीने के दस बीस चालीस हज़ार जो भी मैं दे रहा हूँ सबको मिला करके, भले किसी को पाँच हज़ार दे रहा हूँ, किसी को दस हज़ार, किसी को आठ हज़ार, वो भी मैं अपने से कर रहा हूँ। तो ये सब अब एक चीज़ और, इसमें अपने दम पर और अपने आप को अलग नहीं करना, क्योंकि आप ही हमारी ताकत हैं, समझ रहे हैं ना, और आप ही हमारे सब कुछ हैं। तो अपने दम पर मतलब हम और आप मिल करके, मतलब घर परिवार या ज़मीन जायदाद संपत्ति या रिश्तेदार दोस्त से नहीं, क्योंकि आप देखते होंगे आपके सामने मैं बिना नहाए बिना मुंह धुले कभी कभी मतलब बहुत अजीब टाइप में भी मैं आ जाता हूँ, मुझे कोई शर्म या लाज नहीं लगती है। जबकि हमारे घर वाले या भैया भाभी लोग या और भी लोग वीडियो देखते हैं, कहते हैं वह पागल वागल हो गया का, यूट्यूब पे लाखों लोग देखते हैं, इसे चला आता मुँह बनाए, अरे कम से कम नहा लिया कर, मुँह धुल लिया कर। हम कहते हैं नहीं, वो अपने घर के ही लोग हैं सब, जो भी देखते हैं हमें इतना प्यार है तभी तो देखते हैं। जो भी इंसान आपको बुरी से बुरी अवस्था में स्वीकार कर सकता है वो आपकी अच्छी अवस्था में भी करेगा, तो फिर क्या प्रॉब्लम है। चलिए हाँ, टॉपिक पे बात करते हैं। तो इसमें कुछ बच्चों का राय ये है कि सर इसमें चंदा लिया जाए। मतलब मेरा तो कोई ये विचार बिल्कुल भी नहीं था चंदा वंदा वाला, लेकिन लोगों का कहना ये है कि देखिए इससे थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा और टाइम बीत रहा है। ये सबसे पहला जो विचार जिन्होंने दिया था उनका मैं स्क्रीनशॉट दिखाऊंगा, बाकी सबका तो नहीं दिखाऊंगा यहाँ पर। इन्होंने देखिए कब कहा, मैंने कल डिजिटल बोर्ड के लिए क्लास में बात किया था, तो इन्होंने कहा सर जितने लोग बोर्ड के लिए हाँ किया है उन लोगों से पच्चीस रुपये चंदा लो और मैं दस हज़ार रुपये देने का प्रॉमिस कर रहा हूँ। दस हज़ार तो लिखा ना इन्होंने, कॉमा लगाया था वो अलग तरह दिख रहा है ना। तो मुझे लगा चलिए ठीक है आप लोगों से शेयर कर देता हूँ। तो जो भी आप लोगों को मतलब अच्छा लगे, कुछ भी मैं कुछ नहीं कह रहा हूँ, कहते ना मैं आज ही कहा करती थी दान की बछिया का दांत नहीं देखा जाता। तो आप लोग अगर एक रुपया भी प्यार से अगर करते हैं तो ये शिक्षा के क्षेत्र में बहुत बड़ा योगदान होगा, कोई भी कर सकता है। उसके लिए मैं अभी दे दूंगा स्टार्टिंग में पूरा डिटेल कैसे क्या करना है, ठीक है। तो ये बात हुई। दूसरा, हाँ अब मैं आपको कुछ और भी स्क्रीनशॉट शेयर करना चाहूँगा, आप देख लीजिए ध्यान से, समझ लीजिए कि ये सब क्यों हो रहा है। हाँ सबसे बड़ा तो आप सभी को thank you बोलना चाहूँगा। जैसे मैंने ये बात स्क्रीनशॉट व्हाट्सएप में शेयर किया, बहुत से बच्चों ने तुरंत हाँ हाँ बोला, यस यस यस, सब चंदा देने को तैयार हैं। तो मैंने सोचा ठीक है, कौन मैं किसी दोस्त से कर्जा ले रहा हूँ, उधार ले रहा हूँ, आप सब हो दो अपने। पिछले तीन साल से मैं आप ही के लिए सब कुछ कर रहा हूँ, ना बीबी ना बच्चे ना शादी ना ब्याह ना घर ना परिवार, सब तो छोड़ दिया हूँ ना। तो फिर इसमें कोई लाज शर्म की बात नहीं है ना। और आगे अगर देखें तो स्क्रीनशॉट में आपको क्या दिखा रहा हूँ। हाँ अब आते हैं जो एमआरपी पर प्राइस। देखिए डिजिटल पैनल, ये मैक्सअप का पैनल है, ब्रांड का नाम बता रहा हूँ। इनके पैनल आप देख सकते हैं, ये जो दिया गया अमाउंट है ये रुपया है, कुछ लोग तो पढ़ भी नहीं पा रहे होंगे भैया, ये रुपया है। एंड्रॉयड इलेवन में अभी पैनल लॉन्च हुआ, दो लाख अठारह हज़ार तीन सौ रुपये है, पचहत्तर इंच साइज का। छियासी इंच का तीन लाख अड़तालीस हज़ार सौ रुपये, छियासी इंच जितना बड़ा हमारा व्हाइट बोर्ड है, पूरा नहीं दिखता फिलहाल वीडियो में बोर्ड आपको, तो अलग बात है, ठीक है।
और आगे अगर बात करें हम, बाकी देख ही रहे हो स्क्रीन पर आप एंड्रॉइड जो पहले वाला आता था आठ नंबर, ये इसके बारे में आप लोग ज़्यादा नहीं जानते होंगे, ये बोर्ड का सिस्टम है, क्या है एंड्रॉइड एंड्रॉइड जो लिखा है, इंटरनेट पर सर्च करना मिल जाएगा, ज़्यादा यहाँ टाइम नहीं है। आगे बात करते हैं कुछ सस्ते पैनल की, तो सस्ते में देखो यहाँ लिखा है पैंसठ इंच का एक लाख साठ हज़ार प्लस अठारह परसेंट जी एस टी। अठारह परसेंट जी एस टी मतलब जान रहे हो, एक लाख रुपए में अठारह हज़ार जी एस टी, पचास हज़ार में नौ हज़ार, तो यानी कम से कम तीस से चालीस हज़ार इसमें जी एस टी जोड़ लो आप, तो जो पैंसठ इंच का है ना वो भी दो लाख का हो गया। तो ये जो आप देख रहे हो ना दो लाख नब्बे हज़ार प्लस अठारह परसेंट जी एस टी, तो दो लाख नब्बे हज़ार मतलब तीन लाख मान लो, तो अठारह तीन छत्तीस हज़ार इसमें जी एस टी लगेगा, तो दो लाख छब्बीस हज़ार होगा ये छियासी इंच का। ठीक है, समझ रहे हो ना। तो ये है इसका कहानी जो एमआरपी वगैरह मैं आपको दिखाया, बाकी और भी मैंने कई जगह बात किया था। ठीक है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है, दस मिनट के अंदर ये वीडियो खत्म हो जाए तो बढ़िया है। और ठीक है, आप लोग अपने विचार दीजिएगा, नंबर तो मैं आपको दे दिया हूँ किस पे पेमेंट करना है, कैसे क्या करना है, नहीं मैं फिर भी दिखा देता हूँ। जो लोग चाहें कर सकते हैं सपोर्ट, कोई इसमें ज़बरदस्ती नहीं। अगर आप करेंगे तो शिक्षा के क्षेत्र में बहुत बड़ा योगदान होगा। बाकी लोग मंदिरों में, मस्जिदों में आप लोग लाखों चंदा दे देते हो, किसी काम का नहीं होता वहाँ पर। बताओ, मैं नहीं कह रहा हूँ कि ना दो, दो ठीक है, लेकिन शिक्षा से बढ़कर कुछ भी नहीं हो सकता है। अगर आप शिक्षित नहीं है ना, पढ़े लिखे नहीं है ना, तो कितना भी पूजा पाठ कर लीजिए, मंदिर मस्जिद में कुछ भी कर लीजिए, कोई फायदा नहीं होने वाला है। इसलिए शिक्षा बहुत जरूरी है, क्योंकि शिक्षा सवाल करती है। बाकी कोई भी आपका राय है, सुझाव है तो आप कमेंट करके मुझे जरूर बताइए। उम्मीद है कि आपकी राय हमारे लिए काम की होगी। हाँ, इसमें कोई और भी सपोर्ट किया कि मैं सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में फाइनेंस करा दूंगी, मैं बैंक में जॉब करती हूँ, ऐसे बहुत से और भी हमारे छात्र हैं जो बैंक, बैंक में हैं, पीओ हैं, मैनेजर हैं, और भी बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे पद पे हैं, वो लोग कहते हैं कि सर मैं करवा दूंगा ऐसा वैसा। ठीक है, उनको भी बहुत बहुत thank you. देखते हैं, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत thank you. आपके क्या राय है कमेंट जरूर करके बताइएगा, कुछ भी आपके मन में जो आए कमेंट जरूर करिएगा। अभी भी मैं सो के उठा तो मैंने देखा बहुत सारे बच्चों के मैसेज आ रहे थे, तो मैंने सोचा वीडियो बना देता हूँ। शकल तो मेरी देख के आप समझ ही रहे होंगे क्या हाल है। Thank you.